एक गरीब बच्चा था जिसे बादाम बहुत पसंद थे तो उसके बाप ने एक दिन दो कटोरी हलवा बनाया और एक में दो बादाम लगा कर उपर सजा दिये और बच्चे से कहा चुनलो क्या चुनना चाहते हो तो बच्चे को बादाम बहुत पसंद थे उसने बादाम वाली कटोरी उठा ली अब दोनों बाप बेटा हलवा खाने लगे गुस्सा बच्चे को तब आया जब उसने बाप की कटोरी को देखा जिसमें उपर तो बादाम नहीं थे, लेकिन बाप जब खाने लगा, तो अंदर से चार बादाम निकले, तो बच्चे का दिमाग घूम गया, बाप ने उसे समझाया, मेरे बच्चे जो दिखता है, वो सच नहीं होता है, जिन्दगी में स्वाद की आदत पकड़ कर चलोगे, अपना ही अपना सोचोगे, तो अपना नुकसान कर बैठोगे, कुछ दिन बाद बाप ने फिर वही रिपीट किया, तो बच्चे ने अपकी बार वो कटोरी उठाई, जिसमें बादाम उपर नहीं थे, उसे लगा अंदर होंगे, लेकिन इस बार भी अंदर से कोई बादाम नहीं निकला, बच्चा फिर गुस्से में आ गया, तो बाप ने उसे समझाया, मेरे बच्चे ये जिन्दगी हर दिन एक नई चाल चलती है, पुराने experience को ही पकड़ कर बैठे रहोगे, तो हारते चले जाओगे, अब कुछ टाइम बाद बाप ने फिर वही रिपीट किया, लेकिन इस बार बच्चे ने कहा कि, पापा हर बार मैंने ही चुना है, अब की बारा पहले उठाए, मैं बाद में जो बचेगा वो मैं उठा लूँगा, तो बाप ने वो कटोरी उठाई, जिसके उपर दो बादाम लगे हुए थे, और बच्चे को वो मिली, जिसमें कोई बादाम नहीं था, अब बच्चे ने जब खाना शुरू किया, तो उसके अंदर से आठ बादाम निकले, इस बार बच्चा बहुत खुश हो गया, तो बाप ने उसे समझाया, मेरे बच्चे जब खुद से पहले दूसरों का अच्छा सोचना शुरू करोगे, तो तुम्हा अच्छा होना शुरू हो जाएगा, निशकर्ष बाहर का दिखावा भ्रमित कर सकता है, हर अनुभव एक नया सबक होता है, और दूसरों के हित की सोच अपने हित को भी साधती है,